नमस्कार दोस्तों, मैं आज आप लोगों को उत्तर प्रदेश लेखपाल की भर्ती निकली है तो उसका ऑनलाइन फॉर्म मोबाइल से मैं भरना सिखाऊँगा। तो सबसे पहले आपको U P triple S C का ऑफिशियल वेबसाइट खोलना है मोबाइल से, और मोबाइल में यहाँ ऊपर क्रोम है तो यहाँ क्लिक करेंगे, फिर डेस्कटॉप साइट करेंगे। फिर इसके बाद यहाँ आपको ओपन हो रहा है, मेन पेज खुल गया। अब यहाँ पे कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन करना है, फिर यहाँ अप्लाई कर देना है, फिर कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन कर देना है, फिर नोटिफिकेशन पूरा दिया है तो इसको कोई बात नहीं, फिर यहाँ टिक लगा के I agree कर देना है। अब यहाँ पे आप दो ऑप्शन है कि आपके पास अगर पहले से ही रजिस्ट्रेशन फॉर्म है, रजिस्ट्रेशन नंबर है, तो आप यहाँ registration number, date of birth, gender, आप उत्तर प्रदेश से हैं या नहीं, ये कैटेगरी, फिर कैप्चा कोड भर के आगे प्रोसीड कर दीजिए। अगर आपके पास रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं है तो आप ओटीपी के थ्रू कर सकते हैं। फिर आपको यहाँ पे प्रोसीड दिया है तो यहाँ पे ओके कर देना है, फिर आपका पेज खुल जाएगा। तो आगे आपको यहाँ पे कुछ नहीं करना है, सब पूरा पहले से भरा हुआ है। सिर्फ आपको यहाँ पे ये इंटर का जो रिकॉर्ड है उसको डालना है।
हम्म, ऐसे बोला हम्म, हम्म,
यहाँ पे आपको यस कर देना है, फिर इंटरमीडिएट जिस बोर्ड से किए हैं उसको भर देना है। फिर उसके बाद आपको यहाँ पे जिस ईयर में पास किए हैं, फिर इंटरमीडिएट का रोल नंबर, फिर इशू डेट मार्कशीट में आप सर्टिफिकेट में देखेंगे नीचे डेट दिया रहता है उसको डालना है। फिर आपका यहाँ पे परसेंटेज, आपका ग्रेड सिस्टम है या नहीं, यूपी बोर्ड से है तो परसेंटेज सिस्टम, और सीबीएसई बोर्ड से रहेंगे तो वहाँ पे तो ग्रेड सिस्टम रहेगा। फिर आपको यहाँ पे कैप्चा डाल देना है, कैप्चा डालने के बाद सबमिट कर देना है। फिर यहाँ पे आपको ओके कर देना है। फिर आपका पूरा यहाँ बायोडाटा आ जाएगा, इसको आप अच्छी तरह से चेक कर सकते हैं। चेक करने की वैसे ज़रूरत नहीं है क्योंकि सब पहले से आप भरे हुए हैं। यहाँ पे क्लिक here to proceed पे ओके कर देना है। यहाँ पे आपको कंटिन्यू कर देना है। फिर नया पेज खुलेगा तो इसमें फिर आपको वेरिफिकेशन कोड यही डालना है, उसके बाद तुरंत सबमिट कर देना है।
हम्म, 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 हम्म।
यहाँ पे ओके कर देना है। अगर सब कुछ सही है तो तुरंत आपको यहाँ पे proceed to payment fee and final submission पे करना है। अगर कहीं कुछ गलती आपको नज़र आती है या लगता है कि कहीं कुछ गलत ना हो तो आप यहाँ पे फिर से प्रीव्यू या एडिट कर सकते हैं।
आपको फिर यहाँ पे ओके कर देना है। नया पेज खुलेगा, क्लिक here to पे, तो आपको वहाँ पे ओके कर देना है। यहाँ पे आपको यस कर देना है। फिर यहाँ नीचे में आपको एस I mob से ओके करना है, प्रोसीड फॉर पेमेंट, फिर ओके। फिर यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है, फिर प्रोसीड टू फी डिपॉजिट, फिर ओके। आप यहाँ पे पेमेंट नेट बैंकिंग से कर सकते हैं या फिर कार्ड पेमेंट से कर सकते हैं या फिर अदर यूपीआई यूपीआई से कर सकते हैं। जैसे आजकल यूपीआई ज़्यादा चल रहा है तो मैं यूपीआई से कर दे रहा हूँ। पेमेंट होने के बाद आपका ऐसा इंटरफेस आएगा, फिर यहाँ पे proceed to final submission okay कर देना है। Proceed to download and print कर देना है। ये लीजिए आपका फॉर्म ओके पूरा भर गया है, यहाँ से आप प्रिंट कर सकते।